नमस्कार, मैं मोहम्मद आसिफ और आप देख रहे हैं Next9news। सुप्रीम कोर्ट जाने के बाद एफआईआर दर्ज होता है। एफआईआर दर्ज होने के बाद दिल्ली पुलिस उन्हें गिरफ्तार नहीं करती है। मोदी सरकार के तमाम मंत्री नेता चुप रहते हैं। आज हम यही समझेंगे कि बृजभूषण शरण सिंह का क्या अब खेल खत्म हो गया, क्या 9 तारीख से पहले उन्हें जेल हो जाएगा? और इसको जरा हम बारीक से बताना चाहते हैं, ऐसा क्यों। एक, सबसे पहले अनुराग ठाकुर के कोई खेल मंत्री में आते हैं तो वो बयान नहीं दे रहे थे, लेकिन वो भी आए, आप कह रहे हैं कि भाई जांच पड़ताल का विषय है। वही रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह भी आते हैं, वो भी कहते हैं जांच पड़ताल का विषय है, जांच पड़ताल होगा, फिर न्याय उसके बाद होगा, उससे पहले हड़बड़ाने की जरूरत नहीं है। स्मृति ईरानी बबीता फोगाट को लेकर तारीफ करती हैं कि वो क्यों नहीं बोल रही हैं, वो भी तो उनकी बहन है। उसके बाद मीनाक्षी लेखी आती हैं, वो भी। यानी अगर इन तमाम नेताओं के बयान को देखेंगे तो एक चीज़ समझ में आएगा कि सब रटा रटाया बयान दे रहे हैं, कोई भी ये नहीं कह रहा है कि इतना गंभीर मामला है और इस पर ये कार्रवाई करे। दर्शकों, इंडियन एक्सप्रेस में जो खबर छपी है वो हम सबको विचलित करने वाली है। ऐसे ऐसे शब्द लिखे गए हैं जिसको हम आप बोल भी नहीं सकते हैं। इन देश की बेटियों के खिलाफ, मेरे बहनों के साथ जो हुआ है वो बहुत ही गंदा व्यवहार है। ये बृजभूषण शरण सिंह इतना घिनौना काम करता था कि जब वो वर्कआउट पे जाती थी तो उनके सांस के बहाने उनके चेस्ट को छूता था, उनके पैरों को छूता था। ये इस तरह की खबरें छपी हैं। इतना ही नहीं, उनके छाती को दबाने की कोशिश भी कर रहा था, कई बार तो दबा भी दिया था। सोचिए, इतना भयावह गंभीर आरोप महिला बयानों ने दर्ज करवाए हैं, फिर भी उस पर कार्रवाई नहीं हो रहा, फिर भी उनको जेल नहीं भेजा जा रहा है और बचाने में पूरे बीजेपी के नेता मंत्रीगण लगे हुए हैं। सोचिए, क्या मोदी जी इतना नहीं कह सकते थे कि मेडल जब बहाने के लिए जा रही थी तब भी कम से कम फोन करके बोलते कि रुको, इतना हड़बड़ाने की जरूरत नहीं है, न्याय मिलेगा, पुलिस प्रशासन अपना काम कर रही है, उन्हें राहत मिल जाती, इन बच्चियों को हिम्मत मिल जाता कि नहीं सरकार ने कुछ कहा। लेकिन मोदी जी से गुहार लगाने के बावजूद इन लोगों ने सुना नहीं, सरकार ने नहीं सुनी। अब सवाल यही है कि क्या वाकई में सब लोग बोल तो रहे हैं लेकिन एक सुर में सुर मिला रहे हैं। गोदी मीडिया इन पहलवानों को बदनाम कर रही है। 9 तारीख का अल्टीमेटम मिल गया है, क्या उससे पहले बृजभूषण शरण सिंह को गिरफ्तार कर लिया जाएगा? क्या बीजेपी एक्शन ले लेगी? हालांकि एक्शन लेती दिखाई तो दे रही है, क्योंकि अब उन्हें बयान वान देने से मना कर दिया गया है। तो इस बीच में अब देखना पड़ेगा कि आने वाले वक्त में क्या होता है और यह भी देखना पड़ेगा कि क्या वाकई में बृजभूषण शरण सिंह को गिरफ्तार करते नजर आएंगे, क्या वाकई में अनुराग ठाकुर, रक्षा मंत्री और तमाम बीजेपी के नेता क्या इन्हें बचाते नजर आएंगे? ये सबसे बड़ा सवाल है जिसका जिक्र हम आप कर रहे हैं। दर्शकों, इस मसले पर आपके क्या राय है हमें कमेंट कर जरूर बताइएगा। देश दुनिया की बाई खबरों के लिए देखते रहें Next9news। नमस्कार।